दोस्तों, मुझे ओपीडी में बहुत बार पेशेंट ये पूछते हैं कि डॉक्टर साहब क्या ये सच है alcohol से liver खराब होता है? अगर होता भी है तो कितना alcohol लेने से होता है? ये भी बहुत कॉमन है कि हम सब फ्रेंड मिलके शराब पीते थे, alcohol लेते थे, फिर भी मुझे ही क्यों? ऐसे कई सवालों का जवाब देखिए इस वीडियो में। Welcome you all in India first YouTube channel for liver health. मैं doctor Bipin Vibhute, liver and multi organ transplant surgeon, Pune. आज हम डिस्कस करेंगे कि alcohol से liver कैसे खराब होता है, कितना alcohol पीने से होता है, alcohol पीने का सेफ या लोअर लिमिट क्या है। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि liver हमारे बॉडी का सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गन है। मैं बार-बार आपको ये हर वीडियो में बताता हूं कि liver तकरीबन 500 से ज्यादा काम करता है। वो एंजाइम्स, विटामिन्स भी बनाता है और हमारे शरीर में डिटॉक्सिफिकेशन, मतलब जो भी वेस्ट प्रोडक्ट हमारे बॉडी से बाहर जाना चाहिए उसको वो फिल्टर करके डिटॉक्सिफाई, मतलब डिटॉक्सिफिकेशन का बहुत ही इंपॉर्टेंट काम ये liver करता है। दोस्तों, और एक बात, जो मेडिसिन्स हम खाते हैं या जो भी हम alcohol पीते हैं वो सब liver में ही मेटाबोलाइज होता है, liver ही मेटाबोलाइज करता है। तकरीबन alcohol का 90% metabolism liver में होता है। जब भी हम alcohol लेते हैं तो alcohol हमारे इंटेस्टाइन से एब्सॉर्ब होके liver तक जाता है और liver में alcohol डिहाइड्रोजनेज नाम का एक एंजाइम रहता है। वो एंजाइम इस alcohol को ब्रेक डाउन करता है, उसको एसिटाल्डिहाइड में कन्वर्ट करता है और ये एसिटाल्डिहाइड बहुत ही एसिडिक होता है and that is the reason for the liver damage. और ये एसिटाल्डिहाइड का प्रमाण या लेवल जब भी बढ़ता है तो liver खराब होना चालू होता है, liver को सूजन आती है, liver में फैट जमा होना चालू होता है, अल्कोहलिक हेपेटाइटिस होके फाइब्रोसिस और सिरोसिस जैसे डिसीज या बीमारियां देता है। तो दोस्तों, जितने भी लोग alcohol लेते हैं या शराब का सेवन करते हैं उनमें से 30% लोगों को liver की बीमारी होने का खतरा हमेशा रहता है। जब भी ये बीमारी हमें समय पर हम डिटेक्ट नहीं करते हैं, समय पे इसका ट्रीटमेंट नहीं करते हैं, तो उन लोगों में अल्कोहल रिलेटेड liver सिरोसिस होने का खतरा हमेशा रहता है। और liver सिरोसिस एक खतरनाक डेंजरस बीमारी है जिसका इलाज सिर्फ liver ट्रांसप्लांट ही है। तो दोस्तों, यहाँ पर यह जानना जरूरी है कि हमारा liver हर घंटे में कितना alcohol प्रोसेस कर सकता है? हमारा liver एक घंटे में एक alcohol यूनिट ही प्रोसेस कर सकता है। अगर हम एक यूनिट से ज़्यादा alcohol हर घंटे में लेते हैं तो वो हमारे ब्लड सर्कुलेशन में रह जाता है और उससे हमें नशा होता है और ये हमारे हार्ट, ब्रेन, liver, किडनी को खराब करता है। आपके मन में एक सवाल जरूर आया होगा कि ये एक यूनिट alcohol मतलब क्या है। एक यूनिट alcohol का मतलब है 10 एम एल ऑफ प्योर और एब्सोल्यूट alcohol. इसका मतलब है कि स्पिरिट जिसमें 95% alcohol होता है, या 175 ml of wine और 250 ml of beer, 25 to 30 ml of hard liquor या alcohol मतलब विस्की, रम या वोडका, alcohol की एक यूनिट होती है। तो दोस्तों आइए जानते हैं कि alcohol कंजम्पशन का सेफ लिमिट क्या है, कितना alcohol हम ले सकते हैं, कितना सेफली हम कंज्यूम कर सकते हैं। वैसे तो alcohol नहीं लेना चाहिए, एक लिमिट से ज्यादा alcohol लिया तो हेल्थ पर बुरा असर होता है और safe limit person to person change होता है, वेरी होता है। ये आपके age, weight, height, body fat distribution, बहुत सारे ऐसे चीजें हैं उस पर डिपेंड होती है। यही रीजन है कि आपको liver डिसीज है तो इसका ये मतलब नहीं है कि जो आपके साथ alcohol ले रहे हैं, आपके साथ रोज पी रहे हैं, उनको liver डिसीज भी होगा, क्योंकि हर एक आदमी की, हर एक पर्सन की alcohol मेटाबोलाइज करने की कैपेसिटी अलग-अलग रहती है। तो आप दूसरे से कंपेयर मत कीजिए। आइए जानते हैं कितना alcohol सेफ है। तो alcohol लेने के कुछ गाइडलाइंस हैं जहां यूके और यूएस में फॉलो किए जाते हैं कि जिससे हम liver को बचा सकते हैं, हमारे बॉडी को बचा सकते हैं। तो यूके गाइडलाइन के हिसाब से एक हफ्ते में 12 टू 14 यूनिट से ज्यादा alcohol नहीं लेना चाहिए। इसका मतलब ये नहीं कि वीक में एक ही दिन आप यूनिट्स जो डिसाइडेड यूनिट्स हैं वो आप ले, क्योंकि उसे बिंज ड्रिंकिंग कहते हैं और वो बिंज ड्रिंकिंग रेगुलर ड्रिंकिंग से खतरनाक होता है। बिंज ड्रिंकिंग के बारे में एक अलग वीडियो बनाया है, उसे आप जरूर देखें। तो अब आपको कुछ बातें आपके दिमाग में रखनी है। वीक में 12 टू 14 यूनिट से ज्यादा alcohol नहीं लेना चाहिए। टिप नंबर 2, एक दिन में 2 से 5 यूनिट से ज्यादा alcohol नहीं लेना चाहिए। टिप नंबर 3, एक घंटे में एक यूनिट से ज्यादा alcohol कंजम्पशन नहीं करना चाहिए, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि liver एक घंटे में सिर्फ एक यूनिट alcohol को ही मेटाबोलाइज कर पाता है और जो भी alcohol आप एक्सेस पीते हो, पी रहे हो, वो alcohol डिटॉक्सिफाई नहीं होता है, मेटाबोलाइज नहीं होता है और वो अनमेटाबोलाइज्ड नॉन डिटॉक्सिफाइड alcohol आपके बॉडी को, आपके liver को बहुत ही हार्मफुल या डेंजरस है। टिप नंबर फोर, जब भी आप alcohol पीते हो तो दो alcohol के सेशन में एटलीस्ट आपको दो या तीन दिन का अंतर रखना चाहिए, क्योंकि liver रिकवरी के लिए उतना टाइम जरूरी है। Tip number five, drinking more slowly, you enjoy your drink, always drink with the food. आप ड्रिंक को आप पानी या बाकी सॉफ्ट ड्रिंक है उससे आप अल्टरनेट कर सकते हो। टिप नंबर सिक्स, घर पे पीना प्लीज अवॉइड कीजिए, क्योंकि अक्सर हम लोग घर पे ज्यादा पीते हैं क्योंकि घर पे हम अकेले रहते हैं और अकेले में हम हमेशा alcohol के यूनिट्स हैं वो ज्यादा होते हैं। तो जब भी आप घर पे पीते हो तो आपके यूनिट्स काउंट करना ना भूलें। alcohol के साथ आप अच्छा हेल्दी खाना और पानी पीना ना भूलें। If you want to enjoy life you need to follow this UK guidelines. तो दोस्तों, आप ये यूके गाइडलाइंस को आप फॉलो करोगे तो आप आपके liver को बचा सकते हो। Alcohol कंजम्पशन यूनिट्स मेल और फीमेल के लिए अलग-अलग है। Females always requires less amount of alcohol to get intoxicated. इसका मतलब है कि जो सेफ लिमिट है फीमेल्स में वो मेल से कम है, मतलब eight to ten units per week is the safe limit for the females. इसके साथ साथ मैं ये बताना चाहता हूं कि यदि आप फीमेल हो और alcohol कंजम्पशन करते हो और आपने प्रेगनेंसी का प्लान किया है या आप ऑलरेडी प्रेग्नेंट हो और आप alcohol लेते हो तो आपको वो तुरंत बंद करना चाहिए, क्योंकि alcohol का डायरेक्ट इफेक्ट आपके बेबी पे हो सकता है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है कि जब भी आपको alcohol डिपेंडेंस होता है, alcohol टॉलरेंस होता है, तो आपको उसको रीसेट करने की जरूरत होती है। जैसे हमारा कंप्यूटर कभी हैंग होता है या कंप्यूटर खराब होता है तो हम हमेशा रीसेट या रिबूट करते हैं, वैसे हमारे सिस्टम को भी रिबूट या रीसेट करने की जरूरत है, तभी आप alcohol के साइड इफेक्ट से बच सकते हैं। तो बहुत लोग रेगुलर ड्रिंक करते हैं और उसका इफेक्ट या इंटॉक्सिकेशन नहीं होता है, तो आपको ये alcohol टॉलरेंस हो सकता है। यूजुअली लोग कहते हैं कि उन्हें नशा नहीं चढ़ रहा है, तो ऐसे में समझ लेना चाहिए कि हमें टॉलरेंस डेवलप हो रहा है और ये अर्ली साइंस है कि ये alcohol डिपेंडेंट होने का, alcohol पे डिपेंडेंसी रहने का। अगर ऐसा है तो आप अपने डॉक्टर को तुरंत मिले और मेडिकल हेल्प ले।
टॉलरेंस से बाहर निकालने का एक ही उपाय है कि कुछ महीनों तक आपको alcohol से दूर रहना है, सावधान रहना है। अगर आप कोई भी मेडिसिन ले रहे हो, जैसे कि पेन किलर है, कुछ एंटीबायोटिक्स है, कुछ ब्लड थिनर है, तब आपको alcohol बिल्कुल नहीं लेना चाहिए और liver को बचाना चाहिए, क्योंकि liver के लिए ये सबसे घातक है। तो दोस्तों, यदि आप alcohol ले रहे हो और आपको थकान सी महसूस हो रही है, आपका यूरिन, स्किन, आईज येलो दिख रहे हैं, आपके पैर पे, पेट पे सूजन आ रही है, आपका वजन कम हो रहा है, या आपको अनकंफर्टेबल फीलिंग आ रहा है, या आपको खून की उल्टी हो रही है, तो आपको alcohol को तुरंत बंद करना है और डॉक्टर की सलाह लेना है। तो दोस्तों, यदि आपको ये जानना है कि alcohol के वजह से liver में क्या-क्या बीमारियां हो सकती हैं, तो हमारा alcohol liver डिसीज वाला वीडियो जरूर देखिए। तो दोस्तों, मैं जाते-जाते यही कहना चाहता हूं कि अब alcohol का सेवन मत कीजिए। जब भी आप करते हो तो एक सेफ लिमिट में कीजिए, एक रिस्पॉन्सिबल बनके कीजिए। मुझे लगता है कि मैंने आपके सारे डाउट्स क्लियर करने की कोशिश की है, फिर भी इसके बावजूद आपके मन में जो भी सवाल है वो हमें कमेंट्स में जरूर लिखें। मैं और मेरी टीम आप तक पहुंचने की कोशिश जरूर करेंगे। यदि आपको एक हेल्दी लाइफ जीना है तो एक हेल्दी liver की जरूरत है। तो दोस्तों, liver फिट तो जिंदगी हिट। धन्यवाद।